Hello everyone and जय हिंद टू ऑल। मैं अनमोल माटा आप सभी का स्वागत करती हूँ Crazy GkTrick के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। आज के सेशन में हम लोग Top 100 Synonyms कवर करने वाले हैं। Dear students, as you all know, इससे पहले हम लोगों ने दो वीडियोस लाई थी जिसमें हमने one word substitutions और इडियम फ्रेजेस Top 100 डिस्कस किए थे। वो वीडियो में काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के कमेंट मुझे आए थे कि मैडम आप सिनोनिम एंड एंटोनिम का भी इसी तरीके से वीडियो बनाओ, तो आप लोगों की गुजारिश के अकॉर्डिंग मैंने ये वीडियो प्लान आउट किया है। ऑल्दो इसमें Top 100 लिखा है, लेकिन at the end of the session आपके ऑन एन एवरेज 500 वर्ड्स कवर हो जाएंगे, because जो एक क्वेश्चन है उसके चार ऑप्शंस वो तो मैं आपको बताऊंगी, और साथ ही साथ जो क्वेश्चन वर्ड है उससे और कौन-कौन से इंपॉर्टेंट Synonyms बन सकते हैं वो भी मैं आप लोगों के साथ इस वीडियो में डिस्कस करने वाली हूँ। तो सभी लोग वीडियो को आखिरी तक ज़रूर देखना, बहुत सारी इंपॉर्टेंट vocabulary आज आपकी कवर होने वाली है। तो बिना टाइम को वेस्ट करते हुए हम लोग अपना सेशन स्टार्ट कर लेते हैं और देख लेते हैं क्या-क्या चीज़ें हमें देखनी है। सेशन स्टार्ट करें उससे पहले हम आप लोगों को बता दें, अभी 6 मिलियन हमारा सब्सक्राइबर रीच हो चुका है, तो उसी के कॉन्टेक्स्ट में आप लोगों के लिए सेल भी चल रही है। तो जिन भी स्टूडेंट्स ने अपना रजिस्ट्रेशन नहीं कराया हो और english बैच में उन्हें अपना एनरोलमेंट कराना हो, तो आप हमारा एसएससी टारगेट बैच ले सकते हैं। इसमें मैंने पूरा आपको लाइव जाके पूरा पढ़ा रखा है english. स्टूडेंट्स जिनको कंप्रीहेंशन में प्रॉब्लम आती है, vocabulary में प्रॉब्लम आती है, सारी चीज़ें आप लोगों की इस बैच के थ्रू कवर हो जाएगी। तो जो भी ऐसा स्टूडेंट है जो english में अपने आप को कंफर्टेबल फील नहीं करता है, एक बार प्लीज़ जाके इस बैच में अपना एनरोलमेंट करा लीजिएगा। और उसके अलावा एसएससी टारगेट बैच भी हमारे पास अवेलेबल है, जिसमें हम मैथ्स, रीजनिंग, english और जीएस जीके इन सारे सब्जेक्ट्स को कवर करवा चुके हैं, तो आप इसमें भी अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। सो, देखते हैं हमारा आज की क्लास का फर्स्ट वर्ड कौन सा है। जैसे कि आप लोगों की स्क्रीन पे दिया गया है वर्ड पैंडिमोनियम। आपका काम क्या है स्टूडेंट, आपको सबसे पहले उस वर्ड का खुद से सिनोनिम फाइंड आउट करना है और फिर एक्सप्लेनेशन पार्ट देखना है। I hope आप लोगों ने खुद से आंसर मार्क कर लिया होगा। पैंडिमोनियम का मतलब होता है शोरगुल, कोलाहल। जब कहीं पर बहुत ज़्यादा क्योस हो जाता है ना, उसके लिए हम ये वर्ड यूज करते हैं। इमेज में आपको दिख ही रहा होगा, है ना, यहाँ पे चारों तरफ क्या मच, मच चुकी है, हलचल हो चुकी है ना। That means कोई भी चीज़ प्रॉपर ऑर्डर में नहीं है, सारी चीज़ें डिसऑर्डर वे में है। That means इसका करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, कियोस हो जाएगा। कियोस मतलब क्या होता है, अगेन वही पैंडिमोनियम, गड़बड़, शोरगुल, कोलाहल, आप इसे ऐसे भी बोल सकते हैं। अब कौन कौन से Synonyms इसके हो सकते हैं तो वो मैं आपको बता देती हूँ एग्जाम में जो पूछे गए। तो सबसे पहले लिखो टर्मोइल। टर्मोइल क्या है भैया, सिनोनिम है किसका, पैंडिमोनियम का। एक तो होगा क्योस, और क्या क्या हो सकता है, टर्मोइल। उसके बाद एक वर्ड लिखो बैडलम, बेडलम का मतलब भी क्या होता है? शोरगुल, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट वर्ड लिखो मायहम। क्या लिखोगे भैया? मायहम। ये भी क्या है? सिनोनिम है पेंडिमोनियम का। इस क्लास में मैं आपको वो सारे वर्ड्स कवर कराऊंगी जो एसएससी में रिसेंटली पूछे गए हैं, ठीक है। ऑल्दो पेंडिमोनियम वर्ड पूछा गया, लेकिन इससे रिलेटेड और कौन-कौन से वर्ड्स हैं जो रिसेंट एग्जाम्स में पूछे गए, तो वो भी मैं आप लोगों के साथ यहाँ पे नोट डाउन करती जाऊंगी। आप लोग प्लीज इन वर्ड्स को भी लिखते जाना, बिकॉज इनकी भी आने के चांसेस बहुत ज़्यादा है अपकमिंग एग्जामिनेशन में, ठीक है। तो करेक्ट आंसर आपका यहाँ पे हो जाता है क्योस। उसके अलावा बाकी चार वर्ड्स दिए हुए उसके मीनिंग भी बताती जा रही हूँ। पेंडर, पेंडर का मतलब होता है किसी चीज़ को बढ़ावा देना। क्या करना भैया? बढ़ावा देना। उसके अलावा पैनिक, पैनिक का मतलब होता है परेशान होना। क्या होता है भैया? परेशान होना। ग्रेटिफाई, ग्रेटिफाई का मतलब होता है टू मेक समवन हैप्पी और सेटिस्फाई, किसी को संतुष्ट करना। ग्रेटिफाई का मतलब ये होता है। तो क्वेश्चन नंबर वन क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। लेथार्जिक, लेथार्जिक का आप लोगों को आंसर मार्क करना है, ठीक है। आई होप आप लोगों ने करेक्ट आंसर मार्क कर लिया होगा। इमेज में आपको दिख ही रहा है लेथार्जिक, लेथार्जिक मतलब क्या? सुस्त। आपको दिख रहा है बैटरी लेवल क्या हो गया इस पर्सन का, बिल्कुल लो हो गया है, है ना। दैट मीन्स ये क्या हो गई है, बिल्कुल टायर्ड हो गई है, सुस्त हो गई है, है ना, एग्जॉस्टेड हो गई है। क्या क्या बोल सकते हैं? टायर्ड हो गई है, सुस्त हो गई है, एग्जॉस्टेड हो गई है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे होगा आपका इनएक्टिव। क्या हो गई है वो भैया? इनएक्टिव। और कौन कौन से वर्ड्स आप इसके लिए यूज कर सकते हो? डॉर्मेंट, डॉर्मेंट भी क्या होगा? इसी वर्ड का सिनोनिम होगा भैया, ठीक है। अब आपका काम क्या है, कोई ऐसे वर्ड जो मैं स्क्रीन पे नहीं लिख रही हूँ लेकिन आपको पता है, तो वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइए, ठीक है। एक और वर्ड याद आया है सुस्ती से रिलेटेड, ये वर्ड भी एग्जाम में देखने को मिला हमें, स्लगिश। क्या कहते हैं भैया हम लोग? स्लगिश कहते हैं, ठीक है जी। तो इन सारे वर्ड्स को भी आप लोग साथ साथ नोट डाउन करते जाना। इलेटेड, इलेटेड का मतलब होता है खुशी, है ना। बाकी वर्ड्स सिंपल है, आई डोंट थिंक सो बताने की रिक्वायरमेंट है। आगे बढ़ जाते हैं और नेक्स्ट देखते हैं क्या है। टेसीटर्न, टेसीटर्न का सिनोनिम बताना है। चार ऑप्शन है आप लोगों के पास, reticent, gregarious, communicative and garrulous, ठीक है। टेसीटर्न का मतलब क्या होता है? इमेज के थ्रू आई होप क्लियर हो गया होगा। टेसीटर्न का मतलब होता है वो इंसान जो ज्यादा बात ना करे, अनकम्युनिकेटिव हो, रिजर्व्ड हो, लोगों से ज्यादा बातचीत करना उसे पसंद ना हो, है ना। तो करेक्ट आंसर इसका यहाँ पे होगा क्या? रेटिसेंट। ये वर्ड एग्जाम में कम से कम पाँच से दस बार पूछा गया है, है ना। That means very important for your upcoming examination. याद रखना टेसिटर्न, ये वाला वर्ड इवन जब मैंने एसएससी एग्जाम दी थी ना तब भी पूछा गया था, है ना। दो हज़ार इक्कीस की बात कर रही हूँ मैं। तो टेसिटर्न का मतलब क्या होता है? रेटिसेंट, जो इंसान चुप रहे, ज्यादा बातें ना करे, उसके लिए हम और क्या-क्या वर्ड यूज कर सकते हैं? तो एक वर्ड लिख लो रिजर्व्ड, है ना। एक इसके आगे अनकम्युनिकेटिव, जो ज्यादा बातें ना करे उसके लिए हम अनकम्युनिकेटिव। एक वर्ड होता है इंट्रोवर्ट, है ना। इंट्रोवर्ट, अंतर्मुखी, है ना, जो इंसान ज्यादा बातें नहीं करे, अपनी बातें अपने दिल के अंदर रखे, उसे भी हम क्या कहते हैं, यही कहेंगे, ठीक है। गैरुलस का मतलब होता है इसका अपोजिट, बातूनी, जो बहुत ज्यादा बातें करता है उसे हम क्या कहते हैं, गैरुलस कहते हैं। ग्रेगेरियस, इसका मतलब होता है भैया मिलनसार। क्या होता है भैया, मिलनसार, फ्रेंडली इंसान, ठीक है जी। तो ये सारे वर्ड्स हम लोगों ने देखे किसके, टेसीटर्न के सिनोनिम। आपका काम क्या है, टेसीटर्न कॉपी में लिखो, उसका हिंदी मतलब लिखना हो तो लिखो, अदरवाइज आप डायरेक्ट english Synonyms भी लिख सकते हो। ऑल राइट, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ और देखते हैं नेक्स्ट वर्ड क्या है आप लोगों का, मोरिबंड। इमेज के थ्रू आपको आई होप आंसर मिल गया होगा। मोरिबंड का मतलब होता है जो चीज मरने की तरफ है, that is at the stage of dying, है ना। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, डाइंग, ठीक है। स्टैग्नेंट का मतलब होता है वो चीज जो बिल्कुल क्या हो, स्थिर हो, उसे हम क्या कहते हैं, स्टैग्नेंट कहते हैं। ग्लूमी का मतलब होता है उदास, है ना, क्या होता है भैया, उदास। सुपरफ्लॉस, सुपरफ्लॉस का मतलब होता है मोर देन रिक्वायर्ड, जरूरत से ज्यादा, उसे हम क्या कहते हैं भैया, सुपरफ्लॉस कहते हैं, ठीक है। तो याद रखना मोरिबंड का करेक्ट आंसर क्या हो गया, डाइंग हो गया, ठीक है। डाइंग के अलावा और कौन कौन से वर्ड्स आप बोल सकते हो, तो इसके साथ आप एक वर्ड कह सकते हो डिक्लाइनिंग, जो चीज घटते क्रम में हो, है ना, डिक्लाइनिंग। और क्या कह सकते हो, तो एक वर्ड आता है इसके लिए वेनिंग, वेनिंग, कम होता हुआ, घटता हुआ, खत्म होता हुआ, ठीक है। ये क्या होगा, इसके सिनोनिम हो गए किस वर्ड के भैया, मोरी। आगे देखिए क्या है भैया, मैलवोलेंट। याद रखना भाई सारे स्टूडेंट्स, मेल, एम एल ई मेल, ये रूट वर्ड है किसका, नेगेटिव का, है ना। मैलवोलेंट, मैलवोलेंट का मतलब होता है जो इंसान लोगों से क्या करता हो, नफरत करता हो, है ना, द्वेष की भावना रखता हो सामने वाले प्रति, है ना, उसे हम क्या कहते हैं, मैलवोलेंट। तो मैलवोलेंट का करेक्ट आंसर क्या होगा, आप लोगों के पास चार ऑप्शन है। कंफ्यूज्ड का मतलब तो आपको पता ही है, चकराया हुआ। स्पाइटफुल, स्पाइटफुल का मतलब वही होता है द्वेषी, है ना, मानव द्वेषी। फ्रूगल का मतलब होता है किफायती, वो इंसान जो पैसा बहुत ज्यादा सोच समझ के खर्चा करे, ऐसा नहीं कि आज मैंने सौ रुपये कमाया तो सौ के सौ लुटा के आ जाऊंगा, नहीं, फ्रूगल का मतलब होता है किफायती, ठीक है। और स्पाइटफुल क्या है भैया, इसका करेक्ट आंसर है। तो आप लोगों को इतना ध्यान रखना है, स्पाइटफुल। और क्या क्या कह सकते हो इसके लिए, आप एक वर्ड कह सकते हो रिवेंजफुल, क्या कह सकते हो, रिवेंजफुल। और वो इंसान जो बदले लेने की भावना रखता हो उसके लिए हम एक वर्ड ये भी यूज करते हैं जिसे हम कहते हैं विंडिक्टिव। क्या कहते हैं भैया, विंडिक्टिव। और भी कोई वर्ड आप लोगों के मन में आ रहा हो तो आप शेयर कर सकते हैं, ठीक है। इमेज में आपको दिख ही रहा है ये कौन है भैया, मेलवोलेंट, ठीक है। सीडेट, सीडेट का मतलब क्या होता है, something which is very serious, जो क्या हो, सीरियस हो, गंभीर हो, उसे हम कहते हैं सीडेट, ठीक है। तो आई होप आपको बाकी वर्ड्स के मीनिंग भी क्लियर होते जा रहे होंगे जी, ठीक है। अभी आप लोगों को पता ही है सेकेंड ऑफ अगस्त से C H S L exam start हो गए।
तो आई होप आप सारे स्टूडेंट्स ने सीजीएल की एग्ज़ाम भी अच्छे से दी होगी, है ना। और जिन भी स्टूडेंट्स ने सीजीएल की एग्ज़ाम दी है तो मुझे सभी बताना कि english vocabulary का जो सेशन आप लोगों के लिए हम इतने टाइम से चला रहे हैं वो आपको कितना ज़्यादा बेनिफिशियल लगा, मतलब उससे कितनी ज़्यादा आप लोगों को हेल्प मिली इन एग्जाम्स में। और अभी आगे भी एग्जाम्स कंटिन्यू चल ही रही है, आपको पता ही होगा सी एच एस एल एग्जाम्स अभी अगस्त में है, उसके बाद M T S exam line up हो जाएगी, देन उसके बाद आप लोगों का मोस्ट प्रोबेबली अक्टूबर में सी जी एल मेन्स है 2023 का, तो बैक टू बैक एग्जाम्स है, है ना। और आप सभी को पता है रिसेंट ट्रेंड के अकॉर्डिंग अभी vocabulary ज़्यादा एग्जामिनर पूछ रहा है, है ना। अगर कंप्रीहेंशन भी पूछ रहा है तो वहाँ पे भी घुमा फिरा के vocab से क्वेश्चंस वो अराइज कर रहा है। तो आपको कोशिश ये करनी है कि ज़्यादा से ज़्यादा vocabulary पे अपनी कमांड स्ट्रॉन्ग करनी है, ठीक है। ऑलरेडी आप लोगों के लिए हम काफ़ी सारे vocab के सेशन ला चुके हैं, vocab के सेशंस को देखो, कंटिन्यू से रिवाइज करो, है ना। रिवीजन सबसे इंपॉर्टेंट है, अगर आप रिवीजन नहीं करोगे ना तो आगे नए नए वर्ड सीखने का कोई भी मतलब नहीं है, है ना। तो इसलिए सभी को बार बार कहती हूँ कि जितना हो सके भैया रिवाइज रिवाइज एंड रिवाइज, ठीक है। चलो नेक्स्ट वर्ड है वेनियल। सभी लोग खुद से इसका आंसर लगाओ, बाद में इसका करेक्ट आंसर देखो, है ना। वीनियल, फोटो से इमेज से आप लोगों को समझ में आ गया होगा। वीनियल का मतलब होता है क्षम्य, कोई ऐसा इंसान जिसे आप क्या कर सको, माफ कर सको, है ना, पार्डनेबल, है ना। कोई गलती ऐसी, कोई गलती आपने कर दी हो लेकिन वो गलती कैसी हो, पार्डनेबल हो, उसे हम क्या कहते हैं भैया, वीनियल कहते हैं, ठीक है। और क्या कह सकते हैं, तो इसके लिए एक वर्ड यूज होगा फॉरगिवेबल, है ना, फॉरगिवेबल, जिसे माफ किया जा सके उसे हम क्या कहते हैं, फॉरगिवेबल कहते हैं, ठीक है जी। और आप लोगों के मन में कोई सिनोनिम आ रहा है उससे रिलेटेड तो बता सकते हो। करप्ट का मतलब आप सभी को पता है, है ना। सुपरफिशियल, सुपरफिशियल मतलब होता है ऊपरी ऊपरी सतह से, रिस्पेक्टेड माननीय, ठीक है भैया। नेक्स्ट क्या है, एविंस। एविंस चार ऑप्शन से रिकलेक्ट, शो, अपीयर, प्रोड्यूस, ठीक है जी। एविंस का मतलब क्या होता है, एविंस का मतलब होता है प्रकट होना। क्या होता है भैया, प्रकट होना। तो करेक्ट आंसर आप लोगों का यहाँ पे हो जाएगा अपीयर। क्या हो जाएगा भैया, अपीयर। अपीयर से रिलेटेड और कौन कौन से वर्ड्स बन सकते हैं, तो प्रकट होना के लिए आप एक वर्ड यूज करते हो एविडेंट। क्या यूज करते हो भैया, एविडेंट यूज कर सकते हो। एपेरेंट यूज कर सकते हो। क्या यूज कर सकते हो भैया, एपेरेंट, एविडेंट, प्रत्यक्ष, प्रकट होना, ठीक है। और क्या, एविडेंस, प्रकट होना, इसके लिए हम एक वर्ड ये वाला यूज करते हैं एग्जिबिट। क्या यूज करते हैं भैया, एग्जिबिट। एक बहुत ही इजी वर्ड डिस्प्ले।
क्या करना भैया? डिस्प्ले करना, ठीक है। बाकी सारे वर्ड्स ईजी है, इनको मैं नहीं बता रही हूँ, आई होप आपको पता ही होंगे, है ना। चलो नेक्स्ट वर्ड देखो, हुडविंक। हुडविंक का मतलब क्या होता है? आई होप आप लोगों ने आंसर मार्क कर लिया होगा, इमेज के थ्रू आप लोगों को क्लियर होगा, है ना। हुडविंक का मतलब होता है वो इंसान जो किसी को क्या करे भैया, धोखा दे। क्या दे भैया? धोखा देने वाला, है ना, धोखा देना या धोखा देने वाला। तो हुडविंक का करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? डिफ्रॉड, है ना। अब जो जो धोखा देने वाला होता है उसके लिए हम और कौन कौन से वर्ड्स याद कर सकते हैं? तो एक वर्ड इसका होता है जो धोखा देता है उसे हम कहते हैं डिसीट। क्या कहते हैं भैया? डिसीट कहते हैं, धोखा देने वाला। उसके अलावा एक वर्ड यूज होता है ड्यूप। क्या होता है? ड्यूप। एक वर्ड होता है चीट, है ना, क्या होता है? चीट। तो याद रखना ये सारे वर्ड्स ही क्या है? सिनोनिम। इलिसिट है यहाँ पे स्पेलिंग, इलिसिट का मतलब वही गैरकानूनी। सीक्रेट आपको पता ही होगा। स्टेयर का मतलब होता है घूरना। क्या होता है भैया? घूरना, ठीक है। आई होप सारे वर्ड्स आप लोगों को क्लियर हो रहे होंगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, and here it is obscure. Obscure का मतलब क्या होता है भैया? वन वर्ड में बोलूं तो ऑब्सक्योर का मतलब होता है समथिंग विच इज अस्पष्ट, है ना। जो चीज हमें क्लियर ना हो उसे हम क्या कहते हैं भैया? ऑब्सक्योर कहते हैं। देखो ऑब्सक्योर को ना आप दो तरीके से यूज कर सकते हो, एक तो पॉजिटिव सेंस में और एक नेगेटिव सेंस में। जैसे मैं बोलूँ बैट, तो बैट सुन के आप लोगों के माइंड में दो इमेजेस बन रही होगी, एक तो ये वाला जो बैट बॉल होता है और दूसरा ये चमगादड़ वाला बैट, है कि नहीं। दैट मीन्स ऑब्सक्योर ऐसा वर्ड है जो दो चीजों के बीच में क्या करे, कंफ्यूजन क्रिएट करने का काम करे, है ना। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा? कंफ्यूजिंग, ठीक है। और क्या कह सकते हो, एक वर्ड एम्बिगुअस होगा यहाँ पर, इसी का सिनोनिम क्या होगा? एम्बिगुअस, ठीक है। तो एक तो कॉन्टेक्स्ट ही हो गया, ऑब्सक्योर मतलब जो चीज़ क्या है, अस्पष्ट है। और दूसरे कॉन्टेक्स्ट में हम ऑब्सक्योर को यूज करते हैं जब कोई चीज़ बहुत ही ज़्यादा विचित्र हो, है ना। जैसे लाइक आप कोई चीज़ को देखो और उसे उसे देखकर आपको लगे कि अरे बाप रे ऐसा भी कुछ हो सकता है क्या, है ना। दैट मीन्स जो चीज़ बहुत ही ज़्यादा विचित्र हो, है ना। तो विचित्र के कॉन्टेक्स्ट में आप एक वर्ड यूज करते हो ईसोटेरिक। कौन सा वर्ड यूज करते हो भैया? ईसोटेरिक, है ना। और एक और वर्ड एग्जाम में पूछा जाता है जिसे हम कहते हैं एनिग्मेटिक, एनिग्मेटिक। तो याद रखिएगा कभी कभी एग्जाम में इस तरीके से भी वर्ड्स पूछे जा सकते हैं किसके, ऑब्सक्योर के सिनोनिम में, ठीक है। आई होप आपको बाकी वर्ड्स के मीनिंग भी क्लियर होते जा रहे होंगे। एक्सपोज्ड मतलब वही पर्दाफाश करना, एक्सप्लिसिट समझाना, ऑब्वियस मतलब जो चीज़ ऑब्वियस हो, स्पष्ट हो, ठीक है।
नेक्स्ट देखिए भैया, नेक्स्ट देखिए, उससे पहले हम आपको बता दें कि हमारे उत्तर प्रदेश जी के, मध्य प्रदेश जी के इनके लाइव बैचेस चल रहे हैं, इसके रजिस्ट्रेशन ओपन है। तो अगर कोई स्टूडेंट है जिन्होंने, अ, जिन जो लोग इस एग्जाम्स को टारगेट कर रहे हैं, तो प्लीज़ एक बार आप हमारा रूट एप्लीकेशन डाउनलोड करके इन बैचेस को ज़रूर विजिट कर लेना। एंड माइट बी पॉसिबल आपको काफ़ी सारे क्वेश्चंस इन्हीं बैचेस से देखने को मिले। ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट वर्ड आप लोगों की स्क्रीन पर है इलोक्वेंट। वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड, ये एग्जाम में कम से कम 10 से 15 बार पूछा गया वर्ड है। आज की क्लास में मैं आपको जो भी वर्ड्स करा रही हूँ ना स्टूडेंट्स, ये वह, वो वर्ड्स मैंने सॉर्ट आउट करे हैं पिछले 5 ईयर एग्जाम पेपर में से, जो कंटिन्यूसली रिपीटेटिवली पूछे गए हैं ना। फॉर एग्जाम्पल सीजीएल एग्जाम हो गई, सीएचएसएल हो गई, एमटीएस हो गया, सीपी हो गया, सारी एग्जाम्स में जो कंटिन्यूसली रिपीटेटिवली पूछ रहे उन वर्ड्स को मैं आप लोगों के साथ डिस्कस कर रही हूँ, है ना। और साथ ही साथ इससे रिलेटेड और जो जो वर्ड्स बन सकते हैं वो भी मैं आप लोगों के साथ डिस्कस कर रही हूँ। ठीक है, तो देखो इलोक्वेंट, इलोक्वेंट का मतलब होता है वो इंसान जो अपनी बात को बहुत ही अच्छी तरीके से किसी को एक्सप्रेस करे, है ना, इलोक्वेंट। तो इलोक्वेंट का मतलब यहाँ पे क्या हो सकता है, फ्लुएंट होगा। क्या होगा भैया, फ्लुएंट। जैसे आपको पता है हमारे जो प्राइम मिनिस्टर मोदी जी है ना, वो कैसे स्पीकर है, इलोक्वेंट स्पीकर है। उन्हें अपनी बात सामने वाले पर्सन के सामने रखनी होती है तो बहुत ही बढ़िया तरीके से रख, है ना। तो इसका करेक्ट आंसर होगा फ्लुएंट यहाँ पे। और कौन कौन से इंपॉर्टेंट सिनोनिम बन सकते हैं, तो एक वर्ड लिखो आर्टिकुलेट। एग्जाम में ये भी वर्ड पूछा गया है कई बार, आर्टिकुलेट, है ना। और क्या लिख सकते हो, एक वर्ड ये भी इंपॉर्टेंट है, परसुएसिव। परसुएसिव, वो इंसान जो अपनी बात को बहुत अच्छे से एक्सप्रेस कर सके, एक्सप्रेसिव, एक्सप्रेसिव, ये सब क्या है भैया, सिनोनिम है किसके, एलोक्वेंट के। ठीक है, वाचाल हिंदी में आप इसे कहोगे, है ना। इग्नोरेंट आप सभी को पता है, अज्ञानी। रूड, रूड मतलब वही बुरे व्यवहार वाला। सिग्निफिकेंट जरूरी एंड आवश्यक। चलिए नेक्स्ट वर्ड आप लोगों के सामने है नफेरियस। नफेरियस वर्ड का मतलब क्या होता है भैया, नफेरियस वर्ड का मतलब आई होप मार्क कर लिया होगा, इसका मतलब होता है दुष्ट, पापी। इमेज में आपको दिख रहा है ना गब्बर, गब्बर बहुत ही दुष्ट प्राणी था, है ना, बहुत ही ज्यादा आतंक मचा रखा था। शोले मूवी आई होप आप लोगों ने देखी होगी, है ना। तो लिख लेना नफीरियस मतलब दुष्ट, कपटी, पापी इंसान, है ना। उसके लिए करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा, इनिक्यूचस। क्या होगा भैया, इन्हें कोई ऐसा इंसान जो बहुत ही ज्यादा क्या हो, क्रूएल हो, विकेड हो, विकेड हो, क्रूएल हो, इविल हो, ये सब क्या है भैया, नफीरियस के सिनोनिम है। ठीक है, एक और वर्ड एग्जामिनर पूछता है, उसे हम कहते हैं हीनियस। क्या कहते हैं भैया, हीनियस। ये भी एडजेक्टिव है, ये भी एडजेक्टिव है, तो याद रखिएगा हीनियस, विकेड, इविल, क्रूएल, ये सब क्या है आपके Synonyms. पर्पसफुल मतलब उद्देश्य, है ना। सस्पिशियस मतलब जिसके ऊपर हमें संदेह हो। वर्चुअस का मतलब क्या होता है, धार्मिक कह सकते हो, वर्चुअस दैट मीन्स व्हाट, धार्मिक। बाकी वर्ड्स भी इंपॉर्टेंट है तो इन्हें भी आप लोग याद रखते जाना साथ ही साथ। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट वर्ड क्या है, सुरेप्शियस।
सुरेप्शियस वर्ड का मतलब होता है चुपके से, सीक्रेटली। क्या होता है भैया? चुपके से। हिंदी में अगर मैं बोलूँ तो, है ना, बिना किसी को बताए हुए चुपके से किसी काम को क्या कर जाना, कर जाना, है ना। तो चुपके से एक वर्ड एग्जाम में पूछा जाता है, वो है कोवर्ट, है ना, कोवर्ट इसका सिनोनिम हो जाएगा। और एक वर्ड और आता है क्लैंडस्टाइन। क्या होता है भैया? क्लैंडस्टाइन। तो ये भी क्या है इसका भैया? एक सिनोनिम है क्लैंडस्टाइन, ठीक है। और एक और वर्ड चुपके से करने के लिए हम वर्ड यूज करते हैं स्टिल्थी। क्या यूज करते हैं भाई? स्टिल्थी। तो वन टू थ्री फोर ये चारों Synonyms याद रखेंगे आप लोग किसके? सुरैप्शियस के, ठीक है। बाकी वर्ड क्या है? हेजिटेशन। हेजिटेशन आपको पता ही है, है ना, जब हम कोई नया काम करने जा रहे हैं तो हमें क्या होता है? हेजिटेशन होता है। इम्पायस का मतलब होता है अपवित्र, लिखते भी जाओ भले कि लिखना हो तो, अपवित्र, है ना। आर्टलेस, आर्टलेस मतलब जिस इंसान में कोई आर्ट नहीं हो, जिसे हम कहते हैं आर्टलेस। ऑल राइट, चलो नेक्स्ट वर्ड देखो क्या है, इनैनिशन, ठीक है जी। चार ऑप्शंस आप लोगों के सामने हैं, लेथार्जी, ऑफेंसिव, वैसिलेटिंग, ग्रेस्पिंग, ठीक है। इमेज देख के आप लोग I hope correct answer mark कर लोगे, ठीक है। इनैनिनेशन का मतलब होता है सुस्ती या फिर थकावापन या फिर इमेशिएटेड, मतलब वो इंसान जिसे प्रॉपर आप खाना पीना ना दो तो उसकी वजह से वो क्या हो जाए, क्षीण हो जाए, बिल्कुल पतला हो जाए, है ना। इमेज में आपको दिख रहा होगा ये भाई साहब की सारी हड्डी हड्डी भी दिखने लग गई है ना, ढांचा दिख रहा है पूरा उसका। तो इनैनिनेशन यहाँ के अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा, लेथार्जी। लेकिन अगर मैं एग्जैक्ट मीनिंग की बात करूँ ना कि इनैनिनेशन का एग्जैक्ट मीनिंग क्या होता है, तो उसका करेक्ट आंसर होगा इमेशिएटेड। इमेशिएटेड जब आपको चार दिन खाना नहीं दिया जाए और आपकी हालत जो होगी ना, उसे हम कहते हैं क्या, इनैनिनेशन। स्टारवेशन भी कह सकते हो, क्या कह सकते हो, स्टारवेशन भी कह सकते हो, ठीक है। तो इतनी चीज याद रखना। आगे बढ़ते हैं। ऑफेंसिव आप सभी को पता ही होगा, ऑफेंसिव मतलब जो आपके दिल को नुकसान पहुंचाए कोई चीज, ऑफेंस। वैसिलेट, वैसिलेट भी इंपॉर्टेंट वर्ड है, इसका मतलब होता है डगमगाना। ग्रेस्पिंग मतलब समझना, क्या होता है भैया, समझना। नेक्स्ट वर्ड देखिए भैया, आई गया वैसिलेट, अभी आपको बताया और आप लोगों की स्क्रीन पे वो वर्ड आ गया है ना। वैसिलेट का मतलब होता है जब आपके सामने दो रास्ते हो और आपको समझ में नहीं आ रहा हो कि मैं ये रास्ता चुनूं या ये रास्ता चुनूं, है ना। तो डगमगाना अगर सिंपल भाषा में बोलूं तो इसका मतलब क्या होगा, होता है डगमगाना, ठीक है। डगमगाना मतलब क्या होना, कंफ्यूज होना, है ना, इरिजोल्यूट आप इसे कह सकते हो, ठीक है। दो ऑप्शंस के बीच में इसके लिए हम एक वर्ड यूज करते हैं डिलेमा, डिलेमा वर्ड भी यूज करते हैं, उसका भी मतलब क्या होता है, वैसिलेट, ठीक है। और क्या क्या वर्ड हो सकते हैं डगमगाना के लिए, एक वर्ड होता है फ्लक्चुएट, पता ही होगा आप लोगों को, है ना, फ्लक्चुएट। वेवर, वेवर का मतलब भी होता है डगमगाना, जब आपको समझ में नहीं आए मैं ये करूं कि वो करूं, तो उसके लिए भी आप एक वर्ड ये यूज करते हैं, है ना। <clears throat> साइंस में आप लोगों ने एक वर्ड ये देखा होगा, ओसिलेट, ओसिलेट है ना, दैट मीन्स दो चीज़ों के बीच में कंफ्यूजन होना, उसे भी हम क्या कहते हैं भैया, वैसिलेट के सिनोनिम में रख सकते हैं, ठीक है जी। बाकी वर्ड्स इजी है, आई डोंट थिंक सो आपको बताने की ज़रूरत है। आगे बढ़ जाते हैं, अगेन वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड लोकेशियस। लोकेशियस का मतलब होता है बातूनी। क्या होता है भैया? बातूनी, है ना। दिख रहा है ये दोनों भैया इतना बोल दिए कि बेचारे की हालत पतली हो गई, है ना। तो लोकेशियस मतलब होता है बातूनी, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया वर्ड है ये, ठीक है, याद रखना, इसका करेक्ट आंसर होगा टॉकेटिव, है ना। अब हम लोगों ने देखा था वो इंसान जो बात ज़्यादा बातें नहीं करता है, उसके लिए हमने वर्ड देखा था रेटिसेंट, टेसिटर्न, तो ये उसके अपोजिट हो गया, है ना। लोकेशियस का मतलब एक होगा टॉकेटिव, कम्युनिकेटिव भी बोल सकते हो, क्या बोल सकते हो भैया, कम्युनिकेटिव भी बोल सकते हो। और एक और वर्ड एग्जाम में पूछा जाता है, अभी थोड़ी देर पहले ही स्क्रीन पे आया भी था, गैरुलस, है ना। एक्सट्रोवर्ट भी, एक्सट्रोवर्ट भी कह सकते हो इसके सिनोनिम में आप लोग, ठीक है जी। तो ये सारे वर्ड्स आप लोगों को ध्यान रखने हैं, ठीक है, किसके, लोकेशियस के सिनोनिम। बाकी वर्ड इजी है, फुलिशनेस मूर्खता, ग्रेसफुल सभ्य, इंटरटेनर, इजी वर्ड। बॉइस्ट्रस, बॉइस्ट्रस का मतलब क्या होता है? आई होप पिक्चर के थ्रू आपको क्लियर हो ही गया होगा, है ना। बॉइस्ट्रस मतलब वही जो बहुत ज़्यादा शोरगुल मचाए, है ना, कोलाहल मचाने की कोशिश करे, उसे हम कहते हैं बॉइस्ट्रस। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे आप लोगों का हो जाएगा ग्लैमरस, है ना, जो बहुत ही ज़्यादा शोरगुल करे, है ना, उसे हम क्या कहते हैं, बॉइस्ट्रस कहते हैं। एक और वर्ड इसके एग्जाम में कई बार एग्जामिनर पूछता है, उसे हम कहते हैं रम्बक्शियस। क्या कहते हैं भाई? रम्बक्शियस, है ना, बहुत ज़्यादा शोरगुल मचाने वाला। फेरोशियस का मतलब होता है आक्रामक, जो बहुत ज़्यादा लाइक लॉयन, लॉयन कैसा एनिमल है, फेरोशियस है, वो जैसे आपको देखेगा आपके ऊपर आक्रमण करने की कोशिश करेगा, तो वो क्या हो गया, फेरोशियस हो गया। विसीपेरस, ये एक प्रोसेस है फिजन, फिजन वाली प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, फीसी पेरस कहते हैं, ठीक है। वॉल्यूमनेस, इसका मतलब होता है क्या, मोटा। इसका मतलब क्या होता है भैया, मोटा, ठीक है। और कोई इंपॉर्टेंट वर्ड नहीं है, ये तीन वर्ड ही आप लोग याद रखना, बॉइस्ट्रस, ग्लैमरस एंड रम्बक्शियस, ठीक है जी। चलो आगे बढ़ो और नेक्स्ट वर्ड देखो, हैगार्ड। हैगार्ड वर्ड का मीनिंग क्या होगा, ठीक है। इमेज के थ्रू आपको क्लियर हो रहा होगा, हालत हो गई टाइट, ये कैसे हो गए, हैगार्ड। हैगार्ड मतलब अगेन क्या होता है, थका हुआ, है ना, थका हुआ। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे आप लोगों का हो जाएगा इमेशिएटेड। दैट मीन्स आप इतने थके हुए हो कि अब आपकी बॉडी एकदम डिटोरिएट होने लगी है ना, पतली होने लगी, उस वजह से, है ना। तो इमेशिएटेड, लीन, ये सब क्या हो गए, इसके Synonyms हो गए, ठीक है जी। तो हैगार्ड, जो इंसान थका हुआ हो उसके लिए हम एक वर्ड यूज करते हैं ड्रेन आउट।
क्या यूज करते हैं? ड्रेन आउट। और जो इंसान थका हुआ उसके लिए हम एक वर्ड लिखते हैं इनर्वेट, इनर्वेटेड, एकदम थका हुआ, है ना। इंसेन का मतलब होता है बावला, पागल, है ना। इंसेन, आपका कोई फ्रेंड पागलपन वाली एक्टिंग करे तो आप बोल सकते हो आर यू इंसेन, है ना। ऐसे अपनी जो vocabulary ना उसको day to day language life में यूज करो। जितना ज़्यादा आप इन वर्ड को अपनी डे टू डे लाइफ में यूज़ करोगे ना तो खुद ब खुद ही वर्ड्स याद हो जाएंगे, आपको बैठ के रट्टा नहीं मारना पड़ेगा, ठीक है। तो जितना हो सके इन वर्ड्स को यूज़ करो। रिजेक्ट मतलब आप सभी को पता है किसी को नकार देना। रिडिक्यूल का मतलब होता है हास्यपद, किसी का मजाक उड़ाना। आई होप यहाँ तक बात क्लियर हो गई होगी। आगे बढ़ते भैया और देखते नेक्स्ट वर्ड क्या है, रेवेज। रेवेज का आपको भैया बताना है सिनोनिम, है ना। रेवेज का हिंदी मतलब होता है क्या? उजाड़ना। क्या होता है भैया? उजाड़ना। इमेज में आपको दिख रहा है ये पेड़ को उजाड़ दिया गया है, है ना। दैट मीन्स आंसर क्या होगा करेक्ट यहाँ पे? डैमेज। डैमेज से रिलेटेड और कौन कौन से वर्ड हो गए तो आप बोल सकते हो डिस्ट्रॉय, डिवास्टेट करना, डिसमेंटल करना, ये सारे इसके क्या हो जाएंगे? Synonyms हो जाएंगे। रेविश दैट मीन्स क्या? किसी चीज को उजाड़ना, ठीक है जी। सरेंडर समर्पित कर देना। कंस्ट्रक्ट पता है, लिबरेट, लिबरेट का मतलब होता है मुक्ति, है ना। इंपॉर्टेंट वर्ड है ये भी, एग्जाम में कई बार पूछा गया है। रैविश, रैविश का मतलब क्या होता है भैया आपको बताना है। रिपल्स, इंथ्रॉल, ऑफेंड या फिर डिप्रेस। रैविश का मतलब होता है किसी को मनमुग्ध करना, है ना। जैसे आप लोगों ने वो स्टोरी सुनी होगी जिसमें अमृत का प्याला, जब समुद्र मंथन किया गया था तो एक अमृत का प्याला निकला था, है ना। अमृत का प्याला जो था वो पापी लोगों के पास आ गया था, लेकिन देवता लोग चाह रहे थे कि वो उन लोग को ना मिले, राक्षस लोग अमृत उनको मिल जाएगा तो फिर दिक्कत हो जाएगी भैया, संसार उलट पुलट हो जाएगा पूरा। तो फिर भगवान विष्णु ने मेनका का रूप धारण किया था और इन लोगों को क्या करा था, रैविश किया था। दैट मीन्स मोहित करने की कोशिश की थी, वो उन पे मोहित हुए, फिर इन्होंने चालाकी से अमृत अपने पास ले लिया था, है ना। तो रैविश का मतलब वही होता है किसी को क्या करना, मोहित करना। तो करेक्ट आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा इंथ्रॉल, ठीक है। और रैविश करना दैट मीन्स किसी को कैप्टिवेट करना, ठीक है। मेस्मराइज, मेस्मराइज वर्ड भी एक वर्ड यूज होता है। मेस्मराइज मतलब अगेन वही किसी को क्या करना, अपने जाल में फंसाना, अपनी ब्यूटी से किसी को क्या करना, इम्प्रेस करना, ठीक है। तो ये दो इंपॉर्टेंट वर्ड है, याद रखना। रिपल्स, अट्रैक्ट का अपोजिट क्या होता है भैया? रिपल्स होता है, आप सभी को पता है। अट्रैक्ट मतलब किसी चीज को आकर्षित करना और प्रकाशित करना, रिपल्स। ऑफेंड अगेन वही गुस्सा दिलाना। डिप्रेस इजी वर्ड है ना, डिप्रेस, डिप्रेशन।
ओके, नेक्स्ट वर्ड है डेफर, वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड, कई बार एग्जाम में पूछा गया वर्ड है ये डेफर, ठीक है। डेफर का आपको बताना है सिनोनिम क्या होगा। I hope correct answer mark कर लिया होगा आप लोगों ने, टालना, पोस्टपोन्ड करना, ठीक है, जब आप किसी चीज को टालते हो। इसके लिए एक बहुत बढ़िया फ्रेजल वर्ब भी यूज होती है जिसे हम कहते हैं पुट ऑफ। क्या कहते हैं भैया? पुट ऑफ कर देना, पोस्टपोन कर देना। एक और वर्ड एग्जाम में पूछा गया इससे रिलेटेड जिसे हम कहते हैं एडजर्न। क्या कहते हैं भाई? एडजर्न, ठीक है। तो याद रखना adjourn, put off, postpone, defer, ये सारे सेम वर्ड्स हैं, ठीक है। हरी जल्दीबाजी करना, एड सहायता करना, स्टॉल, हाँ। नेक्स्ट है क्या? क्वेंडर। क्वेंडर मतलब क्या होता है भाई? देखो एक वर्ड लिखा हुआ है होट, प्लर्च, कलेक्ट या फिर डिफीट, ठीक है। इमेज के थ्रू आई होप आप लोगों को आंसर मिल गया होगा। स्क्वेंडर का मतलब होता है वो इंसान जो पैसों का बहुत ही ज़्यादा वेस्टेज करे, है ना। फॉर एग्जाम्पल आज मुझे सौ रुपये मिले तो सौ के सौ ही उड़ा कर आ गई मैं, है ना। तो स्क्वेंडर मतलब बहुत ज़्यादा खर्चीला आदमी, है ना, जो इंसान अपनी पैसों की बचत ना करते हुए बहुत ही ज़्यादा उन्हें क्या करे, वेस्ट करे। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे आप लोगों का हो जाएगा स्प्लर्ज। क्या हो जाएगा? और कौन कौन से वर्ड्स बन सकते हैं? तो एक वर्ड एग्जाम में पूछा गया फ्रिटर अवे, फ्रिटर अवे बर्बाद करना, ठीक है। डिसिपेट, डिसिपेट भी क्या है इसका सिनोनिम है, डिसिपेट व्यर्थ गवा देना किसी चीज को, है ना। और एक और वर्ड एग्जाम में आया स्पेंड थ्रिफ्ट, है ना, स्पेंड थ्रिफ्ट जो इंसान बहुत ज्यादा पैसा खर्चा करे, ठीक है। एक एक्स्ट्रावेगेंट वर्ड भी यूज होता है, एक्स्ट्रावेगेंट जो बहुत ज्यादा खर्चीला होता है, ठीक है। ये सारी क्या है इसके सिनोनिम है। लैविश, लैविश वर्ड भी यूज होता है, ठीक है। तो याद रखना lavish, spendthrift, extravagant, fritter away, dissipate, ये क्या है आप लोगों के सिनोनिम से, कौन से वर्ड के? स्क्वेंडर के। होर्ड का मतलब होता है किसी चीज को जमा करते जाना, है ना। जब गैर कानूनी तौर पे आप किसी चीज को जमा करते हो उसे हम कहते हैं। बाकी इजी वर्ड्स है। स्टिंजी, स्टिंजी का मतलब क्या होता है भाई? इसका मतलब होता है, इमेज में दिख रहा होगा इन भाई साहब के पास पैसों की इतनी पोथियां हैं, लेकिन वो भाई साहब बेचारे को सिर्फ एक नोट दे, ले ले भैया खुश रह तू, है ना। स्टिंजी का मतलब होता है कंजूस, वो इंसान जो बहुत ज्यादा क्या हो, कंजूस हो, मक्खी चूस हो, ठीक है, उसे हम कहते हैं स्टिंजी। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा आप लोगों का? माइजर, ठीक है। मक्खी कहते हैं चमड़ी जाए बट दमड़ी न जाए, वो इंसान जो बहुत ही ज्यादा पैसों के बारे में सोचता हो और बिल्कुल भी पैसा व्यर्थ नहीं गवाता हो, है ना, उसे हम कहते हैं। तो इसके लिए करेक्ट सिनोनिम माइजर होगा। और क्या क्या वर्ड हो सकते हैं? तो एक वर्ड होता है क्लोज फिस्टेड।
क्या होता है? क्लोज फिस्टेड, इसके लिए इसको, इसको भी हम कंजूस कहते हैं। एक वर्ड होता है निगार्ड, निगार्ड, निगार्ड भी क्या है इसका करेक्ट सिनोनिम है भैया, याद रखना। और कंजूस के लिए हम एक वर्ड यूज करते हैं पार्सीमोनियस, एग्जाम में कई बार पूछा गया ये वर्ड भी, है ना, याद रखना आप सभी लोग, पार्सीमोनियस, ठीक है। Smelling, wasteful, dirty, simple words है। चलिए नेक्स्ट वर्ड है आप लोगों के सामने व्रॉथ, वेरी इंपॉर्टेंट, कई बार एग्जाम में आया है। व्रॉथ का मतलब क्या होता है? भाई साहब करते हुए दिख रहे क्या, बहुत ही ज्यादा क्रोध, गुस्सा, है ना। जब आपकी मदर आपको कोई काम दे और आप वो काम ना करो, है ना, कुछ और करने लग जाओ, तो आपकी मम्मा क्या हो जाती है, आप पे व्रॉथ हो जाती है, है ना। इसका मतलब होता है गुस्सा, ठीक है, क्रोध। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा? एग्जास्परेशन, ठीक है। नया वर्ड है, इंपॉर्टेंट वर्ड है, हो सकता है आपका एग्जाम में देखने को मिल जाए, है ना, तो याद रखना व्रॉथ। और कौन कौन से वर्ड हो सकते हैं? तो एक वर्ड आता है आउटरीच, ठीक है, एक वर्ड आता है फ्यूरी, एंगर। जब आप बहुत ज़्यादा किसी से गुस्सा होते हो तो आप इन सारे वर्ड्स को यूज़ कर सकते हो ना, आउटरेज, फ्यूरी। एक आर ए जी रेज वर्ड भी यूज़ होता है, ठीक है। ग्ली का मतलब क्या होता है? ग्ली का मतलब होता है खुशी। गार्लैंड मतलब आपको पता है फूलों की माला। एंटिसिपेशन आपको पता है पूर्वानुमान, ठीक है। Elope, again important word. Elope का मतलब क्या होता है भाई? आई होप आप लोगों ने मार्क कर लिया होगा। इलोप का मतलब होता है भैया भाग जाना, है ना। इमेज में दिख रहा है लड़का लड़की भाग गए। जनरली शादी के लिए वर्ड यूज किया जाता है जब कोई लड़का लड़की शादी के लिए भाग जाए। अभी तो रिसेंटली आप लोगों ने काफी सारे सोशल मीडिया पे किस्से सुने भी होंगे, पता नहीं कहाँ कहाँ से, वो श्रीलंका से कोई इंडिया में आ गई, वो पाकिस्तान से इंडिया में आ गई, है ना। तो वो लोग क्या हरकतें कर रहे हैं, वही लोग, है ना, भाग के शादी करने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? एब्सकॉन्ड, भागना, ठीक है। एक वर्ड ये भी लिख लेना इसके साथ, फ्ली, ठीक है। और कोई वर्ड इंपॉर्टेंट नहीं है। तो कैप्चर मतलब होता है किसी को पकड़ना, ठीक है। बाकी वर्ड्स इजी है। रिलैंक्विश, वेरी इंपॉर्टेंट। रिलैंक्विश का मतलब क्या होता है? आई होप आप लोगों ने करेक्ट आंसर मार्क कर लिया होगा, है ना। रिलैंक्विश इमेज में आपको दिख रहा है भगवान बुद्ध। भगवान बुद्ध के पास सब कुछ था, ऐशो आराम की पूरी जिंदगी वो जी सकते थे, लेकिन उन्हें जब परम सत्य की खोज थी तो उन्होंने सब कुछ क्या कर दिया, छोड़ छाड़ दिया, त्याग दिया, है ना। उन्होंने अपनी लाइफ इस तरीके से तपस्वी की तरह जीना प्रेफर की, है ना। तो रिलैंक्विश का मतलब होता है त्याग देना किसी भी चीज़ को, है ना। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा? अबंडन, ठीक है, अबंडन इसका करेक्ट आंसर होगा। और एक वर्ड एग्जाम में इससे रिलेटेड पूछा जाता है जिसे हम कहते हैं रिनाउंस। क्या कहते हैं भैया? रिनाउंस, ठीक है। रिनाउंस, अबंडन, रिलैंक्विश, और एक और फ्रेजल वर्ब है पार्ट विथ, है ना, किसी चीज से अलग हो जाना, उसे भी हम कहते हैं, ठीक है। तो याद रखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
परफीडियस, परफीडियस क्या होता है भैया? परफीडियस इमेज में आपको दिख रहा है, है ना, ये इनको गले लगा के खड़ी है लेकिन पीछे से किसी और के साथ भी कुछ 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 चल रहा है, है ना। तो याद रखना परफीडियस का मतलब होता है बेवफाई, है ना। जब आप किसी के साथ होते हुए भी उसके साथ ना हो, बेवफाई, उसे हम कहते हैं परफीडियस। दैट मीन्स व्हाट? डिसलॉयल, है ना। तो डिसलॉयल, अनट्रस्टवर्दी, है ना। और क्या क्या बोल सकते हो भैया, सभी के मन में काफी सारे वर्ड्स आ रहे होंगे, तो आप लोग बिल्कुल दिल खोल के बता सकते हो परफीडियस के Synonyms, है ना, कमेंट बॉक्स में मुझे, है ना। जो इंसान धोखेबाज हो उसे हम क्या कहते हैं? डिसीटफुल कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? डिसीटफुल, है ना। डिसलॉयल हो गया, डिसीटफुल हो गया, अनट्रस्टवर्दी हो गया, और कपटी, एक वर्ड होता है ट्रेचरस। क्या होता है भाई? ट्रेचरस। ये भी एक Synonyms आप लोग लिख सकते हो, ठीक है जी। चलिए आगे बढ़ते हैं, बाकी वर्ड आपको बता देते हैं। वीगर का मतलब होता है जोश, है ना। बॉन्डेज आपको पता है, बॉन्ड, रिलैंक्विशन भी बताया, त्यागना, है ना। एम्ब्रॉयल, एम्ब्रॉयल का मतलब क्या होता है भैया? कर्स, कंफ्यूज, क्रैगी या फिर सेंसर। आई होप मार्क कर लिया होगा आप लोगों ने। एम्ब्रॉयल, एम्ब्रॉयल का मतलब होता है भैया कंफ्यूज हो जाना, चकरा जाना जी। क्या होता है भैया? चकरा जाना, है ना। इमेज में आप लोगों को अच्छे से क्लियर हो ही रहा है, है ना। भाई साहब क्या हो गए, पूरी तरीके से कंफ्यूज हो गए, है ना। और क्या क्या सिनोनिम हो सकते हैं इसके, तो देखो जो इंसान चीज़ों में फंस जाए उन्हें उसे समझ में नहीं आए कि मैं क्या करूं, है ना। इंटेंगल, एक वर्ड यूज होता है मायर, मायर, इंटेंगल, ये क्या है भैया? इसके सिनोनिम है, ठीक है। चलिए, कर्स का मतलब श्राप, है ना। क्रैगी मतलब गंदा, फटे पुराने कपड़े, है ना। सेंसर, ये इंपॉर्टेंट वर्ड, इसका मतलब होता है किसी की निंदा करना, ठीक है जी। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं क्या है आप लोगों के सामने, monotonous. Very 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 important word, कई बार एग्जाम में पूछा गया ये, है ना। मोनोटोनस, इसका मतलब क्या होता है? जो चीज़ बहुत ही ज़्यादा बोरिंग हो, क्या हो भैया? बोरिंग। बोरिंग का सिनोनिम क्या हो जाएगा? डल, है ना। बोरिंग, बोरिंग के लिए हम एक वर्ड ये यूज करते हैं, टीडियस। ये काम कैसा है भैया? टीडियस है, बोरिंग है, है ना। और क्या बोल सकते हैं? हमड्रम, हमड्रम, ये वर्ड भी एग्जाम में पूछा गया है ना। हमड्रम, टीडियस, बोरिंग, मोनोटोनस, ये सब क्या है भैया? आपस में सिनोनिम है, ठीक है। टिमिड का मतलब होता है शाय, डरपोक, अनफ्रेंडली, लस्टी, कामुक, पता है आप लोगों को। चलिए आगे बढ़िए फटाफट। नेक्स्ट वर्ड देखिए क्या है, इल्यूसिव। इल्यूसिव का मतलब क्या होता है?
इल्यूसिव का मतलब होता है मायावी, है ना। इंसान दिख रहा है आपको कैसे पैसों के पीछे भागता जा रहा है आजकल, है ना। लाइक सांसारिक चीजें छोड़ के इंसान आध्यात्म को छोड़ के पूरी सांसारिक चीजों के पीछे भागता जा रहा है। तो इल्यूसिव वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड है, मायावी। क्या होता है भैया? मायावी। तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? बैफलिंग, इंटाइजिंग, डायरेक्टिंग, सूथिंग। बहुत अच्छे अच्छे ऑप्शन दिए एग्जामिनर ने, कंफ्यूज हो जाओ आप एक सेकंड के लिए, है ना। बैफल का मतलब होता है चकरा जाना, चकरा जाना। इंटाइजिंग अभी थोड़ी देर पहले ही आपको बताया था, इंटाइज का मतलब होता है किसी को क्या करना भैया, अपने उसमें लुभाना, है ना, लुभाना, लुभाना। डायरेक्टिंग किसी को निर्देश देना, निर्देश देना। और सूदिंग मतलब किसी को काम, काम करना, है ना, सूद करना। तो करेक्ट आंसर आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या होगा? क्या करेक्ट आंसर यहाँ पे होगा? इंटाइजिंग, है ना। क्या होगा भैया? इंटाइजिंग। और क्या सिनोनिम हो सकता है? तो एक सिनोनिम इसका लिख लो आप लोग, इवेसिव। और कोई ऐसा इंपॉर्टेंट वर्ड याद नहीं आ रहा है, अगर आप लोगों के माइंड में कोई आए तो कमेंट में मुझे जरूर बताना, है ना। इल्यूसिव के सिनोनिम में लिख लो एक इवेसिव और इंटाइजिंग। नेक्स्ट वर्ड है भैया एस्टाउंड। एस्टाउंड का मतलब क्या होता है? कई बार एग्जाम में पूछा गया है। चार ऑप्शंस आप लोगों के सामने हैं। आई होप इमेज के थ्रू क्लियर हो गया होगा, है ना। एस्टाउंड का मतलब होता है चकरा जाना, सरप्राइज की वजह से भी हो सकता है, है ना। पॉजिटिव नेगेटिव दोनों कॉन्टेक्स्ट में हम इस वर्ड को यूज करते हैं। एस्टाउंड का मतलब होता है बिविल्डर, चकरा जाना, है ना, कंफ्यूज हो जाना, कंफ्यूज हो जाना दैट मीन्स व्हाट, परप्लेक्स हो जाना, ठीक है, कंफ्यूज हो जाना कि अब हम क्या करें भैया, कंफ्यूज, है ना। और इसके लिए एक वर्ड और भी यूज होता है जिसे हम कहते हैं एस्टोनिश। एस्टोनिश से रिलेटेड एक वर्ड यूज होता है अमेज। क्या होता है भैया? अमेज। तो इस वर्ड को भी आप लोग याद रखना, ठीक है। एक वर्ड होता है हक्का बक्का, किसी चीज को देखकर आप जब एकदम ऐसे हो जाते हो, हो ऐसा, है ना, तो उसके लिए एक वर्ड हम ये यूज करते हैं फ्लेबरगास्टेड, फ्लेबरगास्टेड, ठीक है। ये वर्ड भी एग्जाम में पूछा गया है, है ना, तो आप लोग इसको भी याद रखना, फ्लेबरगास्टेड। ट्रैंक्विल का मतलब होता है भैया शांत, प्लेसिड का मतलब भी वही होता है, सीरिन का मतलब भी वही होता है, तीनों ही Synonyms हैं, इंपॉर्टेंट, शांत, ठीक है जी। चलिए आगे बढ़ो। कैजोल, वाई आर पी, ये वर्ड तो कई बार एग्जाम में आया है, कैजोल। कैजोल का मतलब वही होता है किसी को बहलाना फुसलाना। क्या होता है भैया? फुसलाना, बहलाना, फुसलाना, ठीक है। दिख रहा है आप लोगों को ये क्या कर रहा है, उसको फुसलाने का काम कर रहा है पैसा दे दे के, है ना। तो इंटाइस अभी आप लोगों को थोड़ी देर पहले ही मैंने बताया था, इंटाइस इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। और क्या क्या हो सकता है कैजोल के सिनोनिम में? तो एक वर्ड लिखो परसुएट, एक वर्ड रिझाना के लिए होता है कोएक्स, इंपॉर्टेंट वर्ड है। नेक्स्ट लिखो वीडल, वीडल, ठीक है, परसुएट, कोएक्स, वीडल, ठीक है, ये सारे इंपॉर्टेंट वर्ड है, ठीक है। चल आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट वर्ड देखते क्या है, फीबल। फीबल का मतलब क्या होता है?
इमेज के थ्रू आप लोगों को क्लियर हो रहा होगा, है ना, भाई साहब कैसे बिल्कुल ऐसे पतले से, है ना, सुस्त से, कमजोर से, नाजुक से, है ना। तो फीबल का मतलब यही होता है कमजोर। क्या होता है भैया? कमजोर, नाजुक। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा? वीक, है ना। और क्या क्या सिनोनिम हो सकते हैं फीबल के? तो फीबल के सिनोनिम में एक वर्ड आप लोग लिखो फ्रेल, इंपॉर्टेंट वर्ड है, कई बार पूछा है। एक वर्ड आता है फ्रेजाइल, फ्रेजाइल, फ्रेल, ये वर्ड आया था मेरी एग्जाम में जब मैं कंफ्यूज हो गई थी, है ना। इन्फर्म, मुझे इन्फर्म का मतलब लग रहा था जो चीज़ बहुत ज़्यादा सख्त हो, कड़क हो, लेकिन इन्फर्म का मतलब होता है कमज़ोर, है ना। तो याद रखना है तीनों इसके क्या है, सिनोनिम है, फीबल, फ्रेगाइल, फ्रेल, इन्फर्म, वीक, सारे Synonyms है। और strong, robust, robust again important word है, इसी का सिनोनिम है। रोबस्ट मतलब होता है मजबूत, ताकतवर, ठीक है। चल नेक्स्ट, ओके नेक्स्ट है आप लोगों के सामने क्या, एविडेंट। एविडेंट वर्ड अभी थोड़ी देर पहले ही हम लोगों ने डिस्कस किया था, किसी के सिनोनिम में बताया था मैंने आपको, है ना। एविडेंट मतलब होता है प्रकट, प्रकट होना। क्या होता है भैया? प्रकट होना, प्रकट होना या फिर जो चीज़ क्या हो, स्पष्ट हो, क्लियरली विजिबल हो, स्पष्ट हो, है ना। तो स्पष्ट हो उसके लिए हम क्या बोलेंगे, ऑब्वियस। जो चीज़ स्पष्ट हो उसके लिए एक वर्ड हम यूज करते हैं सर्टन, सर्टन यूज करते हैं। और एक वर्ड आता है डिस्टिंक्ट, डिस्टिंक्ट क्या होता है भैया? डिस्टिंक्ट, सर्टन हो जो चीज़, क्लियर हो, है ना। और सिंपल लैंग्वेज में हम क्या कह सकते हैं, क्लियर कह सकते हैं, ऑब्वियस, है ना। और एक और वर्ड अभी थोड़ी देर पहले ही आपको मैंने बताया था, एपरेंट, ठीक है। बाकी ये तीनों आपस में क्या है, Synonyms है। अनक्लियर, डूबियस का मतलब होता है डाउटफुल, हिडन मतलब होता है छुपा हुआ, है ना। याद रखना ये वर्ड भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है ना। डूबियस मतलब क्या होता है, डाउटफुल होता है, ठीक है जी। नेक्स्ट देखिए क्या है, कंजीनियल। कंजीनियल मतलब क्या होता है भैया? कंजीनियल चार ऑप्शन है आप लोगों के सामने, इमेज के थ्रू बताइए क्या होगा। दोनों आपस में एकदम दोस्ती आ रही, बिल्कुल परफेक्ट, है ना। तो कंजीनियल का मतलब होता है मिलनसार। क्या होता है भैया? मिलनसार, है ना। फ्रेंडली आप कह सकते हो, है ना, फ्रेंडली कह सकते हो। और यहाँ पे आंसर क्या होगा इसका करेक्ट, कॉर्डियल, है ना। फ्रेंडली कह लो, है ना। और मिलनसार के लिए हम एक वर्ड यूज करते हैं जिसे हम कहते हैं ग्रिगेरियस, है ना। और अफेबल, प्यारा हो, जो आपको प्यारा हो, अफेबल हो, उसके लिए भी हम ये वाला वर्ड यूज करते हैं, ठीक है। एक वर्ड अभी रिसेंट एग्जाम में पूछा गया था, एमाइबल। रिसेंटली ये सीपीयू एग्जाम में पूछा गया था वर्ड, है ना, याद रखना एमाइबल, ये भी इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को याद रखना है, ठीक है जी। चलिए बाकी वर्ड्स सिंपल है, harsh, hateful, unfriendly, easy words है। नेक्स्ट है पेंसिव। पेंसिव क्या होता है?
इसको याद करने की ट्रिक आप ऐसे क-, याद कर सकते हो, पेंसिव। जब हमें कोई चीज़ सोचनी होती है तो हम अपनी पेन को ऐसे मुंह में डाल के रखते हैं या फिर ऐसे ऐसे करते हैं, कुछ लोग की आदत होती है पेन को चबाने लगते हैं जब उन्हें कुछ सोचना होता है, अदरवाइज ऐसे ऐसे करने लगते हैं, है ना। तो पेंसिव का मतलब ये होता है विचारशील, है ना। ये भाई साहब आपको दिख रहे हैं बिल्कुल किसी डीप थॉट में, है ना, किसी चीज़ को सोचे जा रहे हैं, विचार करे जा रहे हैं उसके बारे में, तो थॉटफुल होगा इसका करेक्ट आंसर, ठीक है। पेंसिव दैट मीन्स विचारशील, जो इंसान किसी चीज़ के बारे में क्या कर रहा हो, बहुत ज़्यादा सोच रहा हो। इससे रिलेटेड एक वर्ड एग्जाम में पूछा जाता है, कंटेम्पलेटिव। कंटेम्पलेटिव, ठीक है। एक वर्ड होता है ब्रूडिंग। ब्रूडिंग का मतलब भी क्या होता है, किसी चीज़ के बारे में बार बार कंटिन्यूअस सोचना, ठीक है, तो याद रखना। और एक वर्ड क्या है भैया, मेडिटेटिव। मेडिटेटिव, ये भी इसका क्या है, करेक्ट सिनोनिम। तीनों के तीनों सिनोनिम है किसके, पेंसिव, ठीक है। इग्नोरेंट अभी थोड़ी देर पहले ही आपको बताया था, अज्ञानी। नेग्लिजेंट बेपरवाह। शैलो आपको पता ही है, पानी जहाँ पे ज़्यादा नहीं होता है, शैलो, शैलो वाटर उसे हम कहते हैं। बिरेफ्ट, चालीस वर्ड कवर हो चुकी है भैया ऑलमोस्ट, है ना। बिरेफ्ट का मतलब आप लोगों को बताना है क्या होता है। बिरेफ्ट का मतलब होता है जब आप किसी चीज़ से क्या हो जाओ, वंचित हो जाओ। क्या हो जाओ भैया, वंचित हो जाओ, english में हम कहेंगे डिप्राइज्ड, है ना। एक और वर्ड इसके लिए यूज होता है जो कि इंपॉर्टेंट है, डिवॉइड, है ना। डिवॉइड का मतलब भी क्या होता है, किसी चीज़ से वंचित हो जाना। बाकी वर्ड्स इजी है। नेक्स्ट वर्ड है discreet, again very very important word. Photo दिखाते हैं तो आपको याद आ जाएगा शायद डिस्क्रीट का मतलब क्या होता है। आप सभी को पता है आइंस्टीन कैसे पर्सन थे, बहुत ही ज़्यादा विवेकशील, है ना, बहुत ही ज़्यादा दिमाग वाले आदमी थे, है ना, विवेकशील। तो इनके लिए हम क्या वर्ड यूज करेंगे, डिस्क्रीट। डिस्क्रीट मतलब केयरफुल, जो हमेशा हर समय कैसे हो, बहुत ही ज़्यादा सावधान रहे, सतर्क रहे, उसे हम कहते हैं डिस्क्रीट, विवेकशील। और क्या वर्ड यूज कर सकते हैं इसके लिए, एक वर्ड एग्जाम में पूछा जाता है, कई बार पूछा गया, जिसे हम कहते हैं प्रूडेंट। प्रूडेंट, वाइस, थॉटफुल, है ना, प्रूडेंट, वाइस, थॉटफुल, थॉटफुल भी कह सकते हो। और एक वर्ड लिख लो, कॉशियस। क्या होगा भैया, कॉशियस, ठीक है। ये सारे इंपॉर्टेंट वर्ड है, ठीक है। एक और वर्ड याद आया, लिखो जुडिशियस। जुडिशियस वो इंसान जो कोई भी चीज़ सोच समझ के अच्छे जजमेंट देता हो, उसके लिए हम ये वर्ड यूज़ करते हैं जुडिशियस, है ना, तो याद रखना। मुंडेन का मतलब क्या होता है, सांसारिक, है ना। नेक्स्ट देखो भैया, नेक्स्ट वर्ड है फेलिसिटी। क्या है भैया, फेलिसिटी। फेलिसिटी का मतलब होता है खुशी। क्या होता है भैया, खुशी। इमेज में आप लोगों को दिख रहा है, है ना। ब्लिस। अब ब्लिस, खुशी से रिलेटेड क्या क्या Synonyms हो सकते हैं, मैनी, है ना, बहुत सारे Synonyms हो सकते हैं। अभी थोड़ी देर पहले हम लोगों ने एक बार देखा था ग्ली, है ना, रैप्चर, रैप्चर। एक वर्ड लिखो क्या, एस्कटेसी, एस्कटेसी, है ना। इलेट, जब आप बहुत ज़्यादा खुश होते हो तो उसके लिए भी हम एक वर्ड यूज़ करते हैं, क्या? इलेट होना, है ना। तो ये क्या है इसकी भैया? सारे सिनोनिम है, है ना। डिलाइट भी होता है। बाकी आगे बढ़ते हैं, मिजरी मतलब पीड़ा, ग्रीफ दुख, ट्रबल पीड़ा, तीनों के तीनों ऑलमोस्ट सेम वर्ड्स है, है ना। नेक्स्ट वर्ड है रेटिसेंस। ये भी थोड़ी देर पहले ही हम देख चुके हैं, फटाफट आंसर लगा रही हूँ और आगे बढ़ रही हूँ, ठीक है, क्योंकि हमने थोड़ी देर पहले ही देखा है रेटिसेंट मतलब क्या, वो इंसान जो बहुत ज़्यादा चुप चुप रहता है, है ना। अनकम्युनिकेटिव, रिजर्व, इंट्रोवर्ट, इसके हमने सिनोनिम भी देखे थे। फ्लैटर इंपॉर्टेंट वर्ड है, चापलूसी, है ना, फ्लैटर। हॉटी, हॉटी का मतलब क्या होता है भैया? इमेज के थ्रू आई थिंक आप लोगों को क्लियर हो जाए। ये भाई साहब कैसे दिख रहे हैं आपको? हॉटी दिख रहे कि नहीं? हॉटी वो वाला हॉटी नहीं है, ये घमंडी वाला है, ठीक है। वो इंसान जो बहुत ही ज़्यादा घमंड में चोर हो, है ना, कि भैया मैं ही हूँ जो भी हूँ, है ना, सब कुछ अपन नीचे, है ना, उसे हम कहते हैं हॉटी, घमंडी। तो घमंडी के लिए एक वर्ड यूज होता है एरोगेंट। कई बार आप लोगों ने देखा होगा ये वर्ड, है ना, एरोगेंट। आप लोगों के सामने आंसर भी वही है, है ना। और एक और वर्ड होता है कंसीटेड। क्या होता है भैया? कंसीटेड, एरोगेंट, कंसीटेड, जो इंसान क्या हो, बहुत ज़्यादा घमंडी हो। एक और वर्ड यूज अभी रिसेंट एग्जाम में पूछा भी गया था, स्नबिश, नकचीड़ा जिसे हम कहते हैं हि-, हिंदी में, हाँ, स्नबिश, कंसीटेड, एरोगेंट, हॉटी, ये सारे क्या है, सेम सेम वर्ड्स, ठीक है। Okay, next is lethal. Lethal का मतलब क्या होता है भाई? चार ऑप्शंस आप लोगों के सामने दिए हैं, चारों के चारों बहुत इजी वर्ड्स है। लीथल का मतलब होता है घातक, डेंजरस, जो चीज़ क्या हो भैया, घातक हो, डेंजरस हो, फैटल हो, है ना। तो लीथल के सिनोनिम में लिख लो, जो चीज़ क्या हो, डेंजरस हो, है ना, हजार्डस हो, हजार्डस हो, और क्या बोल सकते हो भैया आप लोग, और क्या बोल सकते हो, हजार्डस हो, डेंजरस हो, और क्या हो भैया, और क्या हो भैया आप लोग बताइए हमें जरा। डेडली कह सकते हो, डेडली, ये क्या है भैया, इसके Synonyms है, ठीक है। स्टिमुलस मतलब क्या होता है, इंपॉर्टेंट वर्ड है। स्टिमुलस का मतलब होता है प्रेरणा, है ना। जब आपको कोई काम करने के लिए कुछ, अ, कहते हैं ना, अ, बच्चों को हम लॉलीपॉप देते हैं, है ना, कि आप ऐसा करोगे तो आपको हम साइकिल दिलवा देंगे, कुछ दिलवा देंगे, तो वही होता है स्टिमुलस, प्रेरणा देना। इमेजिनरी, काल्पनिक। ब्लिस, अभी थोड़ी देर पहले बताया, ब्लिस का मतलब होता है खुशी, है ना, याद रखना, इंपॉर्टेंट वर्ड है। Okay, next word is antipathy. Antipathy का मतलब होता है भैया घृणा, किसी से क्या करना, द्वेष पालना। क्या करना भैया, द्वेष पालना, घृणा, ठीक है। क्लमजी, डिसलाइक, एनोइंग, अफ्रेड, तो करेक्ट आंसर होगा डिसलाइक। जब आपको सामने वाला पर्सन बिल्कुल पसंद ना हो तो उसे हम क्या कहते हैं, एंटीपैथी, ठीक है। और दुश्मनी, हॉस्टिलिटी, घृणा के लिए हम ये वर्ड्स यूज करते हैं। लिखते जाओ फटाफट से कॉपी में। एंटीपैथी हो गया, हॉस्टिलिटी हो गया, एनिमोसिटी हो गया, ये सारे ही वर्ड्स अभी रिसेंट एग्जाम्स में कंटिन्यूअसली पूछे गए हैं, ठीक है। हेट्रेड, एक वर्ड लिख लो हेट्रेड, ठीक है। हेट्रेड, एनिमोसिटी, हॉस्टिलिटी, डिसलाइक, ये सारे के सारे क्या इसके Synonyms. एनोइंग मतलब परेशान करना, क्लमजी मतलब होता है बेढंगा, है ना, मतलब जो हर जगह अपनी चीजें गिराते रहे उसे हम कहते हैं क्लमजी। अफ्रेड डरा हुआ। नेक्स्ट देखिए भैया डीअर्थ। डीअर्थ क्या होता है? Reduce, contrast, shortage, glorify. Image में दिख रहा होगा डीअर्थ मतलब क्या? किसी चीज की कमी करना। क्या करना भैया? कमी, है ना। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा? शॉर्टेज। क्या होगा? शॉर्टेज। शॉर्टेज के लिए एक और वर्ड हम यूज करते हैं स्कारसिटी। स्कारसिटी। एक वर्ड होता है पॉसिटी, ये भी इंपॉर्टेंट वर्ड है, एग्जाम में पूछा गया है ना। स्कारसिटी, पॉसिटी, डेफिशिएंसी, इनएडिक्वेसी, है ना, डेफिशिएंट, डेफिशिएंट, इनएडिक्वेट, इनएडिक्वेट, इन सभी वर्ड्स का मतलब क्या होता है? किसी चीज की कमी होना, ठीक है जी। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट वर्ड क्या है। ये वर्ड अभी थोड़ी देर पहले ही हम लोगों ने देखा है, ज़्यादा समय व्यर्थ ना गवाते हुए इसका आंसर फटाफट हम लगा लेते हैं। एपेरेंट का क्या होगा? एपेरेंट का मतलब होगा मैनिफेस्ट, है ना। एपेरेंट जो चीज़ क्या हो आपके सामने ऑब्वियस हो, क्लियर हो, है ना। रफ आपको पता है खुरदरा, ऑब्सक्योर धुंधला आपको थोड़ी देर पहले बताया। एप्ट, एप्ट का मतलब होता है कुशल, है ना। फ्लॉन्डर, फ्लॉन्डर का मतलब क्या होता है भैया? फ्लॉन्डर का मतलब होता है जब आप किसी काम को करने में बहुत ज़्यादा मेहनत करो, है ना, और लड़खड़ाने लगो उसकी वजह से। तो यहाँ के अकॉर्डिंग इसका आंसर हो जाएगा स्ट्रगल। वैसे फ्लॉन्डर का मतलब होता है लड़खड़ाना या फिर डगमगाना, ठीक है। तो लिख लो स्टम्बल। स्टम्बल क्या है इसका एग्जैक्ट सिनोनिम है, है ना। स्टम्बल, फ्लॉन्डर, और क्या कह सकते हो? एक वर्ड यूज होता है फॉल्टर, फॉल्टर। एक वर्ड यूज होता है वेवर। क्या होता है भैया? वेवर, है ना। स्टम्बल, फॉल्टर, वेवर, फ्लॉन्डर, ये सारे क्या आपस में Synonyms. ट्रम्प का मतलब होता है विजेता, सक्सेस पता है। रेवरेंस, रेवरेंस का मतलब होता है माननीय, है ना, जिन्हें हम बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट के साथ देखते हैं उन्हें हम कहते हैं रेवरेंस। नेक्स्ट क्या है भाई? Futile. Futile again very very important word, है ना। फ्यूटाइल का मतलब होता है व्यर्थ। क्या होता है? व्यर्थ। तो व्यर्थ का करेक्ट सिनोनिम यहाँ पे हो जाएगा यूजलेस। क्या हो जाएगा भैया? यूजलेस, है ना, फ्यूटाइल। और क्या क्या Synonyms हो सकते हैं फ्यूटाइल के, तो आप लोगों को पता होगा। अनप्रोडक्टिव, अनप्रोडक्टिव कह सकते हो, जो चीज अनप्रोडक्टिव हो। फ्रूटलेस, फ्रूटलेस भी क्या हो गया इसका? करेक्ट सिनोनिम हो गया, ठीक है। फ्रूटलेस, अनप्रोडक्टिव, फ्यूटाइल, यूजलेस, ये सारे क्या Synonyms है, ठीक है। चलो आगे बढ़िए। मॉडेस्ट, मॉडेस्ट का मतलब क्या होता है भैया? ब्रेव, हम्बल, प्राउड, एरोगेंट, क्या होगा आपके अकॉर्डिंग? मॉडेस्ट इमेज के थ्रू आपको दिख रहा होगा ये गुड़िया है, बिल्कुल विनम्रता से खड़ी है, है ना। तो मॉडेस्ट का मतलब वही होता है विनम्र, है ना। क्या होता है भैया? विनम्र। हम्बल, है ना। हम्बल का सिनोनिम एक हो जाएगा क्या? पोलाइट, जब आप किसी सामने वाले पर्सन के सामने बहुत ज़्यादा पोलाइट हो, है ना। और इसके लिए एक वर्ड यूज होता है वर्ड मीक, है ना, मीक होता है। एक वर्ड होता है submissive, submissive, polite, meek, submissive, subservient, एक वर्ड यूज होता है सब सर्विएंट। ये सब क्या है इसके Synonyms है। बाकी वर्ड्स इजी है, एरोगेंट घमंडी, प्राउड भी अभी देखा, ब्रेव बहादुर। नेक्स्ट वर्ड देखिए भाई, क्विवर। क्विवर क्या होता है भाई? क्विवर का मतलब होता है कांपना, है ना। जब डर के मारे आप लोगों के सामने सांप आ जाए तो आप क्या करने लग जाओगे? कुछ लोग तो उठा के फेंक देंगे, है ना, बट कुछ लोग कांप जाएंगे, है ना। तो क्विवर का मतलब होता है शेक, है ना। क्या होता है भैया? क्विवर दैट मीन्स शेक, कांपना, ट्रेम्बल। इसके लिए एक वर्ड हम यूज करते क्या? ट्रेम्बल। ठंड में, ठंड में भी हम कभी-कभी कांपते हैं, जब बहुत ज़्यादा ठंड होती है तो हम शिवरिंग करते हैं कि नहीं? तो शिवर, ट्रेम्बल, ये सब क्या है इसके Synonyms है जी। नेक्स्ट देखिए क्या है, ये वर्ड अभी थोड़ी देर पहले ही देखा है हम लोगों ने, है ना। मीनिंग बार बार नहीं बताऊंगी। फ्रेल कमजोर, है ना, अभी थोड़ी देर पहले बताया था। फ्रेजाइल, है ना, इन्फर्म, ये सारे वर्ड्स अभी थोड़ी देर पहले हमने देखे है ना, फ्रेल, फ्रेजाइल, वीक, इन्फर्म, ठीक है जी। बाकी ये तीनों आपस में क्या है? Synonyms है। याद रखना Synonyms में एक पैटर्न एनालिसिस किया गया कि most of the time examiner क्या करता है, तीन वर्ड्स Synonyms देता है और एक वर्ड अलग दे देता है। तो जब भी इस टाइप का केस हो ना तो याद रखना 99% केसेस में ऐसा होता है जो तीन वर्ड सेम है ना वो आंसर नहीं होते, जो एक अलग वर्ड होता है ना वो आंसर होता है। जैसे आपको यहाँ पे दिख रहा है ये फ्रेजाइल वर्ड ही अलग है, बाकी तीनों आपस में सिनोनिम है, ये तीनों वर्ड आपस में सिनोनिम है, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा? फ्रेजाइल, ठीक है, इस चीज का ध्यान रखना आप लोग। ओके, नेक्स्ट है भैया एकोलिट। क्या है भैया? एकोलिट। एकोलिट का मतलब क्या होता है? इमेज के थ्रू बताइए। एकोलेट का मतलब होता है प्रशंसा। जब आप कोई प्रशंसनीय काम कर लो, है ना, तो आपको बदले में जो मिलती है वो क्या होती है? एकोलेट होता है, है ना। तो एकोलेट का करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? लॉरल्स, है ना। एकोलेट के Synonyms में आप एक वर्ड लिख लो, अप्रेस, जब आप किसी को प्रेस करते हो, सॉरी अप्रेज नहीं प्रेस, है ना। ट्रिब्यूट, है ना। कमेंडेशन, जब आप किसी को कमेंडेशन देते हो।
है ना। ये सब क्या है, इसके Synonyms है। इसके भैया एकोलेट, ठीक है, प्रशंसा। एक और वर्ड इससे रिलेटेड यूज किया जाता है जिसे हम कहते हैं अपलॉड। क्या कहते हैं भैया? अपलॉड। तो याद रखना ये भी वर्ड इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मीडियोक्रिटी, मीडियोक्रिटी का मतलब होता है वो इंसान जो बहुत ही ज़्यादा सिंपल हो, सरल हो, उसके लिए हम वर्ड यूज करते हैं मीडियोक्रिटी। याद रखना ये भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्या है? बिहोव। आई थिंक इमेज के थ्रू आपको इसका आंसर क्लियर हो। बिहोव का मतलब क्या होता है भैया? उपर्युक्त, है ना। वो इंसान जो सारे लोगों में से क्या हो, बेस्ट हो, उपर्युक्त हो, उसे हम कहते हैं क्या? बिहोव। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? अ, आप नेसेसरी कह सकते हो। क्या कह सकते हो यहाँ पे? यहाँ पे ऑप्शंस के अकॉर्डिंग आप क्या कहोगे? नेसेसरी कहोगे। वैसे इसका करेक्ट एग्जैक्ट मीनिंग होता है योग्य, है ना। वो इंसान जो किसी चीज़ के लिए क्या हो, बिल्कुल फिट हो, योग्य हो, है ना, नेसेसरी आप यहाँ पे कह सकते हैं, ठीक है। बाकी ऑप्शंस ईजी है, आई डोंट थिंक सो कोई वर्ड आपको डिफिकल्ट लग रहा होगा। स्टिल अगर कोई ऐसा वर्ड है जिसका मीनिंग आपको नहीं समझ में आ रहा है तो प्लीज़ आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में लिख लेना, मैं आप लोगों को उसका रिप्लाई दे दूंगी, ठीक है। अगर कोई ऐसा वर्ड है जो आपको नहीं समझ में आ रहा है, मैं ऐसा मान के चल रही हूँ कि इतनी vocab तो आप लोगों को पता ही होगी, लेकिन स्टिल कुछ स्टूडेंट्स की बहुत, बहुत ज़्यादा वीक होती है, तो अगर आप लोगों को कोई कहीं पे डाउट आ रहा है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख लेना, मैं आप लोगों को उसका आंसर भेज दूंगी, ठीक है। चलिए, एमिनेंट का मतलब क्या होता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड है ना। एमिनेंट का मतलब होता है फेमस, है ना, प्रसिद्ध, पॉपुलर, ठीक है। फेमस, पॉपुलर, जो इंसान बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध हो, है ना, उसे हम क्या कहते हैं भैया? एमिनेंट कहते हैं। इसके लिए एक और वर्ड यूज होता है जिसे हम कहते हैं नोटेबल। नोटेबल। एक वर्ड और यूज होता है प्रोमिनेंट। प्रोमिनेंट, प्रसिद्ध, ठीक है, याद रखना इंपॉर्टेंट वर्ड है। इनसिग्निफिकेंट, जो बिल्कुल काम करना हो। ब्लेंड, मिलाना। टिपिकल, इजी वर्ड है। ओके, नेक्स्ट इज डेबोनायर। ये जो क्लास आप लोग देख रहे हो ना भैया, कम से कम दो बार देखनी पड़ेगी तभी सारे वर्ड्स आप लोगों के भेजे में घुसेंगे, ठीक है। तो कोशिश करना इस क्लास को कम से कम दो बार देखो, है ना। एक बार तो आप वर्ड्स को फर्स्ट टाइम देख रहे हो और नेक्स्ट टाइम रिवीजन के पर्सपेक्टिव से देखना, ठीक है। बहुत मेहनत लगी आप लोगों को इस क्लास को डिज़ाइन करने में, तो प्लीज़ सारे के सारे जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं सभी लोग प्लीज़ लाइक कर कर जाना, ठीक है। ओके, डेबोनायर, इमेज के थ्रू आपको क्या समझ में आया? डेबोनायर मतलब क्या होता है? इमेज में आप लोगों को क्या समझ में आ रहा है? ये भाई साहब कैसे हैं? हिंदी में हम कहते हैं सुसंगत। सुसंगत मतलब वो इंसान जो बहुत ही ज़्यादा सिविलाइज्ड वे में रहता हो, जेंटलमैन हो, है ना, कपड़े प्रॉपर पहनता हो, बोलता बहुत ही सोफिस्टिकेटेड मैनर में हो, उसे हम क्या कहते हैं? डेबोनायर कहते हैं, ठीक है। इसके लिए एक वर्ड यूज होता है स्वेव।
क्या यूज होता है? स्वेव। इंपॉर्टेंट वर्ड है, एग्जाम में पूछा गया है, आप लोगों को याद रखना है। स्वेव हो गया, एलिगेंट हो गया, और इसके लिए हम एक वर्ड यूज करते हैं सोफिस्टिकेटेड। क्या यूज कर सकते हैं? सोफिस्टिकेटेड, ठीक है। ऑकवर्ड, बेहुदा, क्लमजी, आपको थोड़ी देर पहले ही बताया, वो इंसान जो चीज़ें गिराता रहता है, अनाड़ी टाइप का, डिफिकल्ट इजी वर्ड है, ठीक है। याद रखना है, जो जो वर्ड्स मैं यहाँ पे लिखती जा रही हूँ स्क्रीन पे, आपको कॉपी में नोट डाउन करने हैं, ठीक है जी। चले, राइवेट। राइवेट का मतलब क्या होता है भाई? आई होप इमेज के थ्रू आपको क्लियर हो जाए, है ना। आपकी माता श्री, आप लोगों ने देखा है हमेशा अपने किचन या दूसरे काम में क्या होती है, इंगेज होती है, है ना। तो राइवेट मतलब किसी काम में क्या होना, इंगेज होना। आई डोंट थिंक सो कोई इंपॉर्टेंट वर्ड इससे रिलेटेड है, इसलिए मैं नहीं बताऊंगी। अननेसेसरी वर्ड एक भी स्लाइड में मैं नहीं लिखने वाली हूँ, ठीक है। और इस स्लाइड का आप लोगों को पीडीएफ भी मिल जाएगा और टेलीग्राम चैनल पे, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में लिंक आप लोगों को मिल जाएगी, ठीक है। आप इसे पीडीएफ के तौर पे भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। ओके, नेक्स्ट वर्ड है covenant. Very very important word. Covenant का मतलब क्या होता है आप लोग मुझे बता भैया। इमेज के थ्रू आई होप आप लोगों को क्लियर हो रहा हो। कॉवेनेंट का मतलब होता है समझौता। क्या होता है भैया? समझौता। या english में वो बोलूँ तो क्या, कॉन्ट्रैक्ट। क्या कह सकती हूँ? कॉन्ट्रैक्ट। जब दो या दो से ज़्यादा लोगों के बीच में कोई कॉन्ट्रैक्ट हो तो उसे हम क्या कहते हैं? कॉवेनेंट। पैक्ट भी कह सकते हो, पैक्ट। एक वर्ड यूज होता है ट्रीटी। क्या होता है भैया? ट्रीटी। तो याद रखना ट्रीटी, पैक्ट, कॉन्ट्रैक्ट, ये सब क्या है आप लोगों के Synonyms. किसके? कॉवेनेंट। एग्रीमेंट एक सिंपल वर्ड है, आई होप आपको पता ही होगा। बाकी वर्ड्स भी इजी है, है ना। डिवोशन मतलब अपनी इच्छा शक्ति, है ना। डिवोशन, किसी के प्रति जब आप बहुत ज़्यादा डिवोटेड रहते हो उसे हम कहते हैं devotion. Okay, next one is, next word आप लोगों के सामने है एक्सीड। एक्सीड का मतलब होता है किसी की बात को क्या करना, मानना। इमेज में आपको दिख रहा है, हाँ। एक्सीड मतलब क्या होता है? किसी बात को मानना, कंसेंट देना अपना। क्या देना भैया? कंसेंट देना, अपनी रजामंदी देना, उसे हम क्या कहते हैं? एक्सीड, है ना। एक्सीड से रिलेटेड ही एक और वर्ड, ये भी एग्जाम में पूछा गया था, है एसेंट। ये भी इंपॉर्टेंट वर्ड है। एसेंट मतलब भी क्या होता है? मानना या फिर क्या करना, अपनी सहमति देना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए भैया, नेक्स्ट वर्ड है barbarous. Very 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 important word, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। बारबरस का मतलब क्या होता है? इमेज में दिख रहा है आपको? कैसे भाई साहब दिख रहे हैं आपको? बिल्कुल बहुत ही खतरनाक है ना, असभ्य से दिख रहा है। कैसे दिख रहे हैं? असभ्य से दिख रहे हैं। तो ये क्या हो गया भैया आपका? असभ्य, अनसिविलाइज्ड, है ना। तो क्रूड कह सकते हो, क्रूड हो गया, अनसिविलाइज्ड हो गया, और क्या, सैवेज, सैवेज, अनसोफिस्टिकेटेड भी कह सकते हो, ठीक है। अनसोफिस्टिकेटेड, अनसिविलाइज्ड, क्रूड, बारबरस, ये सब क्या है? इसके Synonyms है, ठीक है, याद रखिएगा।
सो, मुझे लगता है आज की क्लास में हम लोगों ने इनफ वर्ड्स कवर कर लिए हैं, तो इसके बाद के वर्ड्स के लिए हम आपके लिए पार्ट टू लेकर आएंगे, ठीक है। पार्ट टू सिनोनिम का ऑलरेडी मुझे लगता है एक घंटे से ज़्यादा का ये वीडियो हो गया है, ठीक है, तो इससे ज़्यादा और मैं नहीं रख रही हूँ, ठीक है, क्योंकि बहुत सारा हो जाएगा आप लोगों को पढ़ने के लिए। तो पार्ट टू लेकर आऊँगी और इसके आगे के जो वर्ड्स हैं ना वो हम पार्ट टू में डिस्कस करेंगे, ठीक है। बाकी आप लोगों को क्या करना है, इस वीडियो को कम से कम दो बार देखना है सो दैट सारी चीज़ें आपके माइंड में बिल्कुल क्या हो जाए, सेट हो जाए। पार्ट टू आए उससे पहले पार्ट वन के जितने भी वर्ड्स हैं वो सारे के सारे अच्छे से आप लोग रिवाइज कर लेना, याद कर लेना, रट लेना, क्योंकि अपकमिंग एग्जाम में आई एम डेफिनेटली श्योर इनमें से आपको वर्ड्स देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो आखिरी में सभी को यही कहना चाहूँगी, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो अपने दोस्तों के बीच में, लाइक करो, चैनल सब्सक्राइब नहीं करा हो तो कर लेना। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, सभी को गुड बाय एंड जय हिंद टू ऑल।